नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भारत, जय बिहार। मेरा नाम है विकास कुमार। अक्सर हमारे साथ चर्चा में कोई नेता होते हैं या फिर कोई अधिकारी या फिर शहर के चर्चित चेहरे, लेकिन आज हमारे साथ चर्चा में भागलपुर समिति से जुड़े और योजना घर के संस्थापक मानव केजरीवाल हैं। पहले हम आपको बता देते हैं कि योजना घर क्या है। योजना घर एक ऐसी गैर सरकारी संस्था है जो आम लोगों को सरकारी योजनाओं की जानकारी के साथ मदद भी करती है। योजना घर के संस्थापक मानव केजरीवाल की संस्था पर कुछ दिन पूर्व कुछ लोगों ने कई सवाल उठाए थे। आज उसी योजना के फाउंडर मानव केजरीवाल कई सवालों के जवाब के साथ और बिहार विधानसभा चुनाव खासकर भागलपुर के मुद्दों को लेकर हमारे साथ चर्चा में मौजूद हैं। सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत।
धन्यवाद।
कुछ दिन पूर्व जो है एक वाक्य सामने आया था कि आपका जो आपकी जो संस्था है योजना घर, उस पर कुछ लोगों ने सवाल खड़े किए थे, क्या वो माजरा क्या था?
जी, ये बात सही है कि मुझे भी इस बात की खबर मिली कि कुछ दिन पहले हम लोगों के ऊपर ये आरोप लगे, पर शायद ये कुछ गलतफहमी की शिकार थे या जो भी बातें थी वो गलतफहमी थी, तो जिस कारण से वो सारी गलतफहमियां दूर हो गई है। और जिन महिलाओं ने ये काम किया उन महिलाओं से हमने साथ मिलके जुड़ के काम किया है हमने उनके साथ। और योजना घर ने खासकर इस संस्था ने पिछले डेढ़ साल में महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए काफ़ी सारे काम किए हैं। और चाहे वो केंद्र सरकार के द्वारा एक रुपये में उपलब्ध सैनिटरी पैड क्यों नहीं हो, हमने करीब बीस हज़ार से अधिक सैनिटरी पैड पूरे भागलपुर के अलग अलग क्षेत्रों में बांटे हैं और सरकार की हर एक योजना की जानकारी लोगों तक पहुंचे इसका प्रयास किया है। हम महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं, किसी महिला के बारे में गलत नहीं कहते हैं। अगर उनकी कोई मंशा थी तो इस भारत स्वतंत्र है, वो कुछ भी कह सकती हैं, लेकिन मुझे आज भी उनसे कोई शिकायत नहीं है और जो भी गलतफहमियां थी वो दूर हो चुकी है, इसलिए इससे इससे अच्छी बात हो नहीं सकती है। तो ये मैटर अब ख़त्म हो चुका है।
सर, एक्चुअली हमारा आज का जो है चर्चा है वो चुनावी चर्चा जो है, हम लोग चुनाव के लेकर मौजूद हैं, तो उसको लेकर सवाल है कि बिहार विधानसभा के चुनाव होने हैं और भागलपुर देखा जाए तो हमेशा से उपेक्षित रहा है, खासकर जो यहाँ की समस्याएं हैं, भोलानाथ पुल, जाम की समस्या, हवाई सेवा और भी कई समस्याएं हैं। तो इस बार के विधानसभा चुनाव में क्या मुद्दे होने चाहिए ताकि ये जो मुद्दा है शहर के विकास के लिए बेहतर हो?
मुझे ऐसा लगता है कि इस बार का जो विधानसभा चुनाव है इसमें देखिए, हमें बॉम्बे नहीं बनाना है अपने शहर को। जो हमारी बेसिक ज़रूरतें हैं, जो हमारी व्यक्तिगत से ज़्यादा जो हमारी बुनियादी ज़रूरतें हैं, जैसे सड़क, जैसे शहर में जाम की समस्या है, शहर में नाले की समस्या है, भोलानाथ पुल की समस्या है, इस शहर को एक पर्यटक स्थल के रूप में डेवलप किया जा सकता है, वो एक मुद्दा होना चाहिए। चाहे वो गंगा घाट का सौंदर्यकरण हो, चाहे वो जैन मंदिर का सौंदर्यकरण हो, इस तरह की जगह है, चाहे वो करणगढ़ क्यों ना हो। इसके साथ साथ आप देखोगे तो यहाँ कई छात्र हैं जिनके लिए कई कोचिंग सेंटर्स हैं, लेकिन एक विद्यालय या एक महाविद्यालय जो उनके लिए उपलब्ध हो, तो इस तरीके की चीज़ें शहर के लिए मुद्दा होना चाहिए, ना कि एक हवाई जहाज़ या इस तरीके की। मुझे लगता है कि जो हमारी बुनियादी ज़रूरतें हैं वो मुद्दा इस बार होना चाहिए। अगर अगर उस मुद्दे पे अगर चुनाव होता है और उस पर काम होता है तो हम बिल्कुल एक सुनहरे भविष्य, भागलपुर के बेहतर भविष्य की बात कर सकते हैं।
बात जब विकास की होती है भागलपुर शहर की, तो हमारा शहर जो है, हमारा आपका शहर जो है स्मार्ट सिटी के सूची में तो शामिल हो गया है, ज़मीनी स्तर पर क्या स्मार्टनेस है वो सबके सामने है। तो आपको लगता है कि केंद्र की जो सरकार है देश में, वो खासकर भागलपुर स्मार्ट सिटी को लेकर वो गंभीर है?
देखिए, भागलपुर स्मार्ट सिटी के लिए अगर हम बात करें तो पूरे देश में करीब 100 सिटीज़ को सिलेक्ट किया गया था, 100 शहरों को, और उसमें करीब आज के टाइम में 30 से 35 ऐसे शहर हैं जो वाकई में स्मार्ट सिटी बनने के कगार पर हैं, और ये केंद्र सरकार के इस पहल से ही हुआ है। अब यहाँ की जो भी समस्याएँ रही है, अगर हम उस बात को अगर दरकिनार भी कर दें तो केंद्र सरकार वाकई में शहर के लिए चिंतित है। मैं इसलिए ऐसा कह सकता हूँ क्योंकि सरकार हर एक चीज़ के लिए योजना बनाती है। आज आप अगर अपना भागलपुर का स्टेशन देखो तो आज वो एक डेवलप है, वहाँ एक पार्क बनाया गया है, तो ये भी एक केंद्र सरकार के द्वारा चलाई गई पहल का है जिसमें पूरे देश में ऐसे छोटे-छोटे शहरों के स्टेशंस को डेवलप किया जा रहा है, उसको अपग्रेड किया जा रहा है। आज भारतमाला, भारतमाला के तहत आज हमारे जो अभी फ़िलहाल केंद्र सरकार ने कुछ दिन पहले जो अपने जो पुल है गंगा पुल, उसके समांतर एक पुल बनने की बात कही, और फिर उसके बाद कोसी के ऊपर एक पुल जो सुपौल के वहाँ तक फुलोट तक बनेगा, वहाँ की एक बात कही। फिर मुंगेर से लेकर कहलगांव तक के बीच जो एक रोड बनेगी वो सारी बातें कही, और उसके बाद हर फोर लेन को सिक्स लेन्स और एट लेन में कन्वर्ट किया जाएगा और सारे टू लेन्स को फोर लेन में कन्वर्ट किया जाएगा, और सबका टाइम पीरियड 2000, 2022 से 2024 तक का है। तो सरकार चिंतित नहीं है ये मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि जिस समय लॉकडाउन की भी समस्या थी तो सरकार ने फ्री में अनाज भी बांटे। तो भागलपुर जैसे शहर को, शहर के लिए वाकई में सरकार चिंतित है। हमें ज़रूरत है एक योग्य जनप्रतिनिधि की जो उस सरकारी योजनाओं को यहाँ तक पहुँचाए।
बात जब भागलपुर की हो, हो रही है और ख़ासकर समानांतर पुल को लेकर, तो हालांकि समानांतर पुल बनने के बाद सभी तबके के लोगों को, सभी वर्गों को जो है राहत मिलेगी, उनसे लाभान्वित होंगे। लेकिन बात यहाँ पर यह आती है कि सिर्फ घोषणा कर देना और पुल बनकर तैयार होना, तो कहीं ना कहीं दोनों बातों में फर्क तो है ही। तो इसको हम यह भी कह सकते हैं, क्योंकि चुनावी मौसम है, चुनाव का माहौल है, तो चुनावी सौगात भी बोल सकते हैं।
मैं इसे चुनावी सौगात इसलिए नहीं कहूँगा क्योंकि आज जो ये भारतमाला के, भारतमाला एक सरकार की योजना है जिसके अंतर्गत पूरे देश में एक्सप्रेस हाईवे केंद्र सरकार के द्वारा और गोल्डन हाईवेज, नेशनल हाईवेज को डेवलप किया जा रहा है। तो उसी के अंतर्गत इस बात को, ये जो पुल बनाया जा रहा है ये उसी के अंतर्गत बनाया जा रहा है, और जो कोसी के ऊपर पुल बनाया जा रहा है ये उसी के अंतर्गत बनाया जा रहा है। तो ये चुनावी घोषणा है ऐसा इसलिए नहीं कहेंगे क्योंकि इस बात का घोषणा सरकार ने 2019 के बजट में कर दिया था। जैसे अभी आप, मैं आगे इस पे बारे में बात कर सकते हैं, जो अब आप देखोगे कहलगांव से लेकर मुंगेर तक की जो रोड है, तो ये सारी चीज़ें भारतमाला के अंतर्गत है। जब आप भारतमाला का पूरा देखोगे तो उसमें सारी चीज़ों का वर्णन बहुत पहले से है, सब चीज़ का टाइम पीरियड है। हो सकता हो चुनाव के ये पहले आया है ये बात, तो लोगों को ऐसा लग सकता है।
एक जो है केंद्र सरकार के द्वारा एक किसान को लेकर बिल लाया गया, जिसको लेकर देश के कई हिस्सों में किसानों ने विरोध करा, अंततः वह बिल जो है पास हो गया है। लेकिन यह किसान के लिए लाभकारी है या फिर हानिकारक, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आपको क्या लगता है?
सर, ये किसान के लिए आप देखो तो ये बहुत लाभकारी है। एक समय की मांग होती है, जिस समय एपीएमसी मार्केट को, जो एक मंडी होती है, जिस समय इस कार्य को किया गया आज से 50-60 साल पहले कि एक मार्केट होना चाहिए, किसान आएंगे वहाँ अपना बेचेंगे, तो अब वो चीज़ नहीं है। अब उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए सरकार ने इस बिल को पास किया है। विरोध कहाँ हो रहा है? विरोध सिर्फ आपका एक पंजाब में हो रहा है, हरियाणा में हो रहा है, पूरे देश में, और कहीं विरोध नहीं हो रहा है। वहाँ क्यों विरोध हो रहा है? क्योंकि वहाँ पे खेती ज़्यादा है। तो जो मार्केट में बैठे जो बीच के जो मॉडरेटर होते हैं उनका कमीशन ज़्यादा होता है। तो अब क्या है, जब सरकार ने मार्केट ओपन कर दिया, यानी वन नेशन वन मार्केट, अब जब किसान बिहार का अपना किसान, भागलपुर का किसान, अब जब जाके बंगाल में या पंजाब में जाके बेचेगा तो ऑब्वियसली उनको लगेगा कि बाहर का एक कंपटीशन बढ़ेगा इससे, तो ऑब्वियसली उनके रेट के ऊपर, उनके एक बिजनेस के ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। तो इस बात का विरोध पंजाब में हो रहा है। और इसमें तो राजनीति है सर कि आ, मैं राजनीति से इतना नहीं जुड़ा हुआ हूँ, लेकिन हाँ राजनीति में ये ज़रूर है कि जहाँ सर वहाँ पे विपक्ष का सरकार है तो अगर विरोध है तो है, लेकिन आप ये चीज़ देखो 2019 में सरकार ने किसान रेल की घोषणा की थी। तो जब आपने मार्केट ओपन कर दिया है तो अब आप किसान अपना अनाज दूसरे राज्य में कैसे लेके जाएगा, तो आपको उसके लिए एक व्यवस्था बनानी पड़ेगी। तो सरकार ने तो सारी चीज़ें पहले से तय कर रखी है, सरकार अपने काम को कर रही है, बस बाकी चीज़ें साथ साथ चल रही है।
आपने कहा कि राजनीति की जो है हमें जानकारी नहीं रखते हैं, लेकिन जानकारी आपको ज़्यादा है। और खासकर ये केंद्र की बातें थी और हमारा प्रदेश में जो है, हमारे प्रदेश में जो है चुनाव होने हैं, तो बातें यहाँ की हो तो बेहतर हो, होगी। हाँ, तो बिहार की जो राजनीति है वो जाति से अछूती नहीं है, लेकिन इस बार के बिहार विधानसभा चुनाव में क्या लोग जात पात से उठकर मतदान करेंगे?
मैं तो चाहूँगा और लोगों से अपील करूँगा, सबसे पहले तो मैं उन सभी लोगों से अपील करूँगा, क्योंकि हमारे भागलपुर के जो साढ़े तीन लाख वोटर्स हैं उसमें से केवल डेढ़ लाख वोटर वोट करते हैं। तो मैं साथ साथ उन डेढ़ लाख वोटरों को भी अपील करना चाहता हूं कि कृपया करके आगे आएं और वोट करें, क्योंकि आपके वोट से हमारे शहर का भविष्य तय होगा, एक सुनहरे भागलपुर का भविष्य तय होगा, एक विकासशील पथ का रास्ता तय होगा। तो इसके लिए मैं सभी लोगों से अपील करता हूं। और रही बात जात पात की सर, तो एक सिंपल सा लॉजिक मुझे जो लगता है कि अगर ये हमारा दुर्भाग्य रहा है कि जब जब केंद्र में जो भी सरकार रही है, कभी भी उसका जनप्रतिनिधि हमारा जनप्रतिनिधि नहीं बन सका। तो इस बार हमारे पास मौका है, क्योंकि इससे चीज़ें थोड़ी आसान हो जाती है। मैं किसी पार्टी पक्ष के लिए नहीं कह रहा, लेकिन एक अगर मैं एक शहर का अगर जिम्मेदार नागरिक होने के नाते बात करूं तो मैं यही चाहूँगा कि केंद्र में जो सरकार है, अगर उसका कैंडिडेट जीतता है तो चीज़ें हमारे लिए, शहर के लिए थोड़ी आसान हो जाती है। चीज़ें, योजनाएं जो सरकार की होती है वो लोगों तक पहुंचने में आसान हो जाती है। तो इस तरीके से और लोगों से यही अपील करूंगा कि जात पात से बिल्कुल ऊपर उठ के वोट करें, और बाकी तो समय तय करेगा और चुनाव के बाद ही हम इस बात बात कर सकते हैं।
मुद्दा बरसों से भागलपुर का जो रहा है वो चुनावी मुद्दा, भोलानाथ पुल, जाम की समस्या, हवाई सेवा, ये सारे मुद्दे रहे हैं। और हम मुझे ऐसा लगता है कि यह अब जो है पूरी तरह से चुनावी मुद्दा रह गया है, ये समस्या का समाधान नहीं होने वाला है। लेकिन आपको क्या लगता है?
सर, ये सारी जो समस्याएं हैं ये क्यों नहीं हो पाया, इसलिए मैं बार-बार इस बात पे जोर दे रहा हूँ कि जो सरकार केंद्र में हो, कोई भी सरकार हो, मैं किसी एक सरकार की बात नहीं कर रहा, मैं किसी एक पार्टी की बात नहीं कर रहा, इसलिए मैं इस बात पे जोर देता हूं कि केंद्र में जो सरकार बैठी है, अगर उसका कैंडिडेट हमारा प्रतिनिधित्व करता है तो चीज़ें आसान हो जाती है। इन सारी योजनाओं का ज़मीन पे उतरना उनके लिए थोड़ा आसान हो जाता है। तो इसलिए अभी तक क्यों नहीं हो पाया ये किसी से छुपा नहीं है, लेकिन अब ये समय है एक बेहतर भागलपुर को, नया भागलपुर को बनाने का, कि हम लोगों को मिल के एक साथ कंधे से कंधे मिलाकर साथ बढ़ना चाहिए। यो और जो समस्याएं हैं हमारी, चाहे वो पार्किंग की समस्या हो, भोलानाथ पुल की समस्या हो, चाहे वो नाले की समस्या हो, चाहे वो कूड़ेदान की समस्या हो, आज बहुत सी ऐसी समस्याएं जिसका निदान नहीं हो पाता है क्योंकि कई लोग चाहते हुए भी उसका निदान नहीं कर पाते हैं। तो अगर आपके साथ, जैसे होता है ना कि आपके बॉस अगर आपका एम्प्लॉय का साथ दें तो एम्प्लॉय अपने काम को आसानी से कर पाता है। तो यही कहने का अर्थ है कि जो केंद्र में बैठा है अगर उसका आदमी हमारा प्रतिनिधित्व करेगा तो चीज़ें आसान होगी, बाकी हर कोई स्वतंत्र है अपने वोट करने के लिए।
हमेशा से भागलपुर चुनावी समय में, चुनाव के समय में चर्चा में रहा है और इस बार भी चर्चा में है। और इस बार चर्चा में इसलिए है क्योंकि भागलपुर की राजनीति के मैदान में राजनीति के खिलाड़ी, माहिर खिलाड़ी अजीत शर्मा, उसके बाद जो है भाजपा के प्रत्याशी रोहित पांडे, उसके बाद फिर जो है लोजपा से राजेश वर्मा, रानी चौबे और बागी तेवर भी कई लोग अपनाए हैं, दीपू भुवानिया और भी कई लोग बागी तेवर अपना सकते हैं और चुनावी मैदान में कूद सकते हैं। तो कहीं ना कहीं मुकाबला तो इस बार जो है घमासान होगा ही, आपको क्या लगता है?
देखिए सर, ये हमारे संविधान की, हमारे भारत की डेमोक्रेसी की खूबसूरती है कि हर कोई जो है आगे बढ़ सकता है, अपने अपनी बात को रख सकता है अपने देश के लिए। बहुत अच्छी बात है सर कि हर कोई हर कोई समाज के लिए चिंतित है और जितने लोग आगे आए उतनी अच्छी बात है। पर इन सारी चीज़ों के बाद जो एक बात, इसका निष्कर्ष जो निकलता है वो यही निकलता है कि सर एक योग्य, अभी तक हम लोग ये सोचते थे कि एक योग्य जनप्रतिनिधि को चुनना चाहिए, हमारा प्रतिनिधित्व एक योग्य जनप्रतिनिधि को करना चाहिए। पर सर पिछले इतने सारे अब कंपटीशन बढ़ने के बाद एक बात और जो आती है कि एक योग्य जनप्रतिनिधि के साथ साथ एक योग्य पार्टी का भी चुनाव करना चाहिए। लोगों को इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि प्रतिनिधित्व अच्छा है लेकिन उसके पीछे की पार्टी कैसी है। अगर आपकी पार्टी योग्य है तो उसका प्रतिनिधित्व और निखर के बाहर आएगा। तो इस बातों का भी ध्यान रखना चाहिए। बाकी पूरा भारत स्वतंत्र है, मैं सबका हम लोग स्वागत करते हैं और हम लोग को बहुत खुशी है कि समाज में इतने सारे लोग हैं जो समाज के लिए चिंतित हैं और समाज के लिए काम करना चाहते हैं।
आखिरी सवाल होगा सर आपसे कि भागलपुर का एक आम नागरिक होने के नाते, और बहुत नज़दीक समय आ गया है मतदान का, तारीख जो है बहुत करीब है, तो एक भागलपुर का आम जन होते हुए, आम नागरिक होते हुए आप भागलपुर की जनता से क्या अपील करना चाहेंगे?
मैं एक आम नागरिक होने के नाते भागलपुर से, भागलपुर की जनता से यही अपील करना चाहूँगा कि चाहे वो बुजुर्ग हों, चाहे वो महिलाएं हों, चाहे वो एक युवक हो, युवती हो, छात्र हो, छात्राएं हो, हर कोई जो वोट करते हैं और जो वोट नहीं भी करते हैं, हर कोई, सबसे अपील करता हूं, प्लीज़ आगे आए, समय नज़दीक है, वोट करें, एक सही जनप्रतिनिधि को चुनें, एक सही योग्य पार्टी को चुनें, क्योंकि आपका एक वोट इस पूरे भागलपुर की दशा और दिशा दोनों तय करेगा। और साथ-साथ इतने अरसों से जो हमारे साथ समस्याएं चलती आ रही है उसका भी निदान आपका वोट ही करेगा।
सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका चर्चा में शामिल होने के लिए।
धन्यवाद।
बिल्कुल, तो मैं भी चाहूँगा कि आप हमारे साथ चर्चा में मानव केजरीवाल थे, तो अगली बार जब भी हमारे साथ कोई चर्चा में आए उनके साथ क्या मुद्दा होना चाहिए। हालांकि मेरी कोशिश रहती है कि भागलपुर की से समस्या से जुड़ी मैं चर्चा करूं मुद्दों पर, लेकिन अगर आपका भी कोई सवाल हो तो आप भी हमारे कमेंट सेक्शन में रखिए। अगली बार चर्चा में जो भी हमारे साथ शामिल होंगे उनके समक्ष हम आप, आपके सवालों को रखने का भरसक प्रयास करेंगे। मेरा नाम विकास कुमार सिंह है और कैमरा के पीछे सुमित राज मौजूद है।